हेलो फ्रेंड्स आज जो हम मूवी करने वाले हैं एक सिरियल किलर मिस्ट्री है इसका नाम है एच यह एक कोरियन मूवी है यह एक ऐसी मिस्ट्री है जो आपको लास्ट तक कुछ भी समझ मेने आएगी लास्ट में जो ट्विस्ट है यह भी बहुत ही खतरनाक है अगर आपको होल्यूट की सेवन मूवी की तरह सिरियल किलर मिस्ट्री मूवी पसंने तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना तो चलिए शुरू करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमें दीखता है कच्रा डंब करने वालों को बौडी कच्रे में मिलती है डिरेक्टिव कीम जब वहाँ जा रही होती है तब उसे नया एक ओफिसर जॉइन करता है जिसका नाम होता है क्यांग क्यांग ने अभी अभी पुलिस फोस जॉइन की है जब एक क्राइम सीन पर पहुछते है तो यहाँ एक लड़की मरकर पड़ी हुई होती है यह प्रेग्नन थी और प्रेगनांसी की वज़े से भी यह मरी हुई हो सकती है जब इस बड़ी को इन्वेस्टेड कर रहे होते है तो भी और एक छोटे से बच्ची की बड़ी भी होने मिल जाती है इस बच्चे की जो कॉर्ड है या भी उसको ही लगी हुई है अब डॉक्टर बॉडी की इन्वेस्टिकेशन कर रहे होते है जब ये डॉक्टर से पुछते हैं तो डॉक्टर कहते हैं कि ये डेध प्रेग्नेंसी की वज़े से हो सकती है पर अभी तक ये शूर नहीं है नेक्सिन में हम देखते हैं कि एक लड़की बस से जा रहे होती है बस अब स्टॉप पर आ जाती है सब लोग चले जाते हैं पर ये वहाँ से उटती नहीं बसका ड्राइवर जब देखता है तो उसका मर्डर हो चुका होता है अब हम देखते है कि दिरेक्टिज किम और कैंग ये दोनों क्राइम सेन में पर पहुच गए है यहां कर वो देखते हैं तो लड़गी के पेट फाड़ा होता है क्राइम सेन ये पुरा जासते है और इसके बाद किम अब इसके इन्वेस्टिकेशन में लग जाती नेक्स दे सब डिटेक्टिव्स की मिटिंग हो रही होती है तो किम इन सब को ब्रीफ करती है किम कहती है कि हमें दो मार्डर्स मिले है पहला मार्डर जो था एक प्रेगनन लेडी का था और ये जो थी इसका अबर्शन हो चुका था एक सिरियल किलर का पैटन है जो सिरियल किलर फिर abortion वाले और इसके बाद एक लड़की का murder होने वाला है जिसका year cut off होगा अब हम देखते हैं किम और कैंग ये दोनों serial killer से मिलने के लिए जाने वाले होते हैं किम इस serial killer से मिलने ही पाती क्योंकि इसका जो husband था ये serial killer की investigation कर रहा था तो भी pressure सेहन नहीं कर पाया और उसने suicide कर ली थी किम इस serial killer को देखना सेहन नहीं कर पाएगी क्यांग शिन से मिलने के लिए जाता है शिन को उसकी file पढ़कर सुनाता है शिन ना actual में six murders किये थे जब छटा murder उसने किया था तो body उसने bank में डाली और खुद police station में चला गया था क्यांग उसे धमका था है कि जल्दी सी मुझे बता दो ये क्या किसने है शिन क्यांग से कहता है कि तुमारी body और soul से heart तक जाने वाला sound क्या कभी तुमें सुना है ये एक बड़े से hole की तरह होता है क्यांग शिन जो कह रहा है इसमें interested नहीं होता उसे सब crime scene की photos दिखाता है शिन कहता है कि मुझे इनकी चीखे सुनाई दे रही है ये बोलता है कि जब ये लोग मर रहे होते इन्हें सब को सही सही दिखाई दे रहा होता है इसमें एक piece होता है शिन कैंग को कहता है कि तुम अब monster को पकड़ने जा रहे हो ध्यान रखना कि तुम खुद monster न बन जाओ कैंग फिर यहां से चला जाता है जो serial killer है इसी ये भी पता होता है कि Kim यहां इस room में नहीं है पर ये सब वो सुन रही है ये बहुत ही smart होता है अब कैंग और Kim को कोई भी evidence नहीं मिला है तो अब Shane यानि की serial killer इसके psychologist के पास सुझाते है इस psychologist से वो files अगरा मांग रहे होते है ये psychologist कहती है कि वो मेरा patient था वो कोई भी trouble में आ सके ऐसा भी कुछ भी करने नहीं वाली ये वो cigarette रगने वाली होती है कैंग कहता है कि अगर तुम ऐसा करोगी तो और भी लोग खत्रे में हो सकते है पते ये बानने वाली नहीं होती ये जब psychologist से पूछते है कि उसने ऐसा क्यों किया होगा वो कहीती है कि वो बहुत ही restless हुआ करता था जब वो लोगों को मारता था तब उसे अच्छा लगता था अब वो जेल में है तो वही उसे आफ फील होता होगा अब ये दोनों वहासे चले जाते है गाड़ी में क्यांग किम से कहता है हमें और भी शीन की investigation करनी चाहिए किम कहती है कि ये सही नहीं होगा हम अगर उसकी investigation करेंगे तो और भी time हम कवा देंगे जो real serial killer है हमें उस पर ही focus करना चाहिए ये सब invari करी रहे होते है तब ही और एक murder नहीं मिल जाता है शीन जिस pattern में murder करता था इसी pattern में ये हो रहे है ये अब इस सब में एक logic ढूणना चाहते है जब ये pattern ढूणते तो इने पता चलता है ये जो सब लड़किया थी एक होस्पिटल में अपना check up करवाने के लिए गई थी होस्पिटल स्टाफ से ये बात करते तो इने पता चलता है कि वहाँ एक आत्मी काम करता था जिसने अभी अभी resign कर दिया है ये जो आदमी था इसके भी previous crime के record है अब हम नेकसिन में देखते हैं कि जिस आदमी का जिकर हो रहा था जिसने होस्पिटल से अभ resign कर दिया है उसके घर पर कैंग आ जाता है जब ये आदमी अपने घर पहुचता है तो वहाँ से भागने लग जाता है कैंग भी इसका बीचा करता है भागते भागते ये कलब में आ जाता है कलब में आने के बाद इसे कोई पकड़ ना सके इसलिए एक चाकू लेता है और लड़की के गले पर लगाता है कैंग शान्त हो जाता है फिर भी इस लटखी को मार कर और भाग रहा होता है कैंग इसर बहुत सारी गोलिया चलाता है जब इसे होस्पिटल में भरती करवाय जाता है तो एक कोमा में चला गया होता है यह अब होस्पिटल में काम करने वाले और जो पुराने सिर्यर किलयर यानि कि Shin इन दोनों में connection बनाते है यह दोनों एक ही prison में थे यानि कि एक दूसरे को जानते थे यह जो murder हो रहे थे यह Shin नहीं करवाए है ऐसा हो सकता है Kang अब फिर से Shin से मिलने के लिए जाता है वो कहता है कि तुम्हारी जो सब चाल थी अब वो खतम हो चुकी है Shin के pattern में जो next murder होने वाला था तो उसमें हाथ की ring missing थी अब वो murder हो नहीं पाएगा तो Kang वो ring लेकर आता है Shin को वो चीडा रहा होता है Shin उसे कहता है कि तुम इस murder से attached हो रहे हो attachment हमसे बहुत सारे बुरे काम करवाती है ये ring Shin लेता है और इससे खेलने लग जाता है Shin कैंग से कहता है हमारे body में जो blood है अगर वो dirty है तो इससे कोई भी बदल नहीं सकता लोग heaven के बारे में बात करते है price cheat के बारे में बात करते है पर ये कोई कर नहीं सकता कैंग उठ जाता है तो जल से जल Shin को फासी देने वाले है कैंग कहता है कि hospital में जो काम कर रहा था और Shin इन दोनों में सही से connection अभी हमने बनाया नहीं है वो सस्वेश में एक दूसरे से मिले थे या नहीं यह हमें पता नहीं है हमें और भी इसकी investigation करनी चाहिए इनके boss को नहीं लगता कि इस पर जाते investigation करनी चाहिए किम को भी यही लगता है अब एक case burn करने वाले होते है इस पर कैंग बहुत इचिर जाता है यह था है कि आप में नोकरी छोड़ देने वाला हो यह frustrated हो चुका होता है कैंग का friend उसे संभालता है और एक बारे में लेकर आता है थोड़ी देरे में किम भी वहाँ पहुच जाती है कैंग उसे कहता है किम अपने आपको तुम बहुत ही smart समझती हो वो case के बारे में उसे कहता है किम कहती है और भी serial killer है जिने हमें पकड़ना है बहुत सारे लोग हम अभी भी जान बजा सकते है हम अगर stream के पीछे ही पड़े रहे तो सही से काव नहीं कर पाएंगे अब next दिन हम देखते है कि psychiatrist कैंग से मिलने के लिए आती है उसे बहुत सारे questions होते है पर क्यांग इसे नहीं देने वाला होता क्यांग उसे जाते जाते कहे कर जाता है अगर तुम इस case के पास मुझे दिखी तो मैं तुम पर भी शक कर सकता हूँ तुम भी travel में आ सकती हो अब next दिन में हम देखते है रिक्ट्यू को एक जगा की tip मिलने होती है वहाँ वाँ सर्विलेंस वेगरा रख रहे होती है तबी उन्हें एक बड़ा सा साउन आता है जो वहाँ देखने के लिए जाते है वहाँ और एक मर्डर हो चुका होता है शिंग जिस तरह से मर्डर करता था उसी तरीके से इस मर्डर में भी अब रिंग मिसिंग है किम जब देखने के लिए जाती है तो नीची उची कुछ शैडो दिखती है इसका पीछाओ करती है तो वहाँ कैंग ही होता है कैंग भी इस सिर्यल गिलर के पीछे पड़ा था और इसमें उज़रा इंजोर हो चुका है कैंग को अब ज़ादा कुछ याद नहीं है कैंग जणने इस दिन पुलिस स्टेशन में होता है तो एक क्रिमिनल से मिलने के लिए उसकी वाइफ आयो होती है पर इक क्रिमिनल उसे मार रहा होता है कैंग फिर उस औरत को बचाता है और लेकर जाता है इसके बाद इसी औरत के साथ यह खाना खा रहा है यह हमें दिखता है जब कैंग और किम इनने स्टेशन कर रहे होते जब सिरियल किलर की हिरिंग चल रही थी वहाँ जो भी सब लोग आये थे इन सब की वो लिस निकालते है इसमें कॉमन कौन था यह वो देख रहे होते है कुछ साथाट लोगों के नाम यहाँ उभर कराते है इन सब के वो क्रिमिनल रेकॉर्स निकालते है इसमें एक आदमी हो देखते है तो कैंग इसे पहचान लेता है कैंग कहता है कि मर्डर के आसपास मैंने इस आदमी को देखा था इस आदमी का पता वेगरा निकालते है और उसके अपार्मेंट पर टीम लेकर जाते है जब वो अपार्मेंट में गुशते है तो वहाँ खून से डेट्स लिखी हुई होती है जिस डेट्स पर यह खून होते है यह वो डेट्स होती है अब किम इसमें पैटर्न बना लेती है यह फेड से होने वाला है और यह किस डेट्स पर होने वाला है यह उसे पता है यह सिरेल किलर से बुछती है इन छे लड़कियों को तुमने मारा था क्या इसी तरह से और भी किसी को तुमने मारा है यह कह रहा होता है यह छोटे बच्चे जिस तरह से कुछ भी चीजों से खेलते हैं और ने तोड़ देते हैं उसी तरह से वो यह सब करता है किसी को मारना यह उसे गलत नहीं लगता ये उसे pure instinct लगती है किम कहती है कि छोटे बच्चे किसी को hurt नहीं करते सिन कहता है कि मैं भी लोग को hurt नहीं करता जब मैं उन्हें मारता हो तो अच्छे place पर वो चले जाते है मैं उन्हें free कर डालता हो ये जाते जाते वीश करता है इसे लगता है कि कभी वो इससे बहार मिल सके इसके बाद हम देइते कि कैंग और किम बीच पर आये ह chords थे कैंग अपनी मदर की स्टोरी सुनाँ रहा होता है कैंग की मदर प्रोस्टृूट थी यह अपनी मदर को सिस्टर बुलाया करता था यह उसकी मदर है, यह वो सबसे छुपा कर रखते थे, क्योंकि इसकी मदर ट्रवल में आ सकती थी यह क्याता है कि जब हम दोनों बीच पर आते थे, तो मेरी मदर मुझे सच्च में दिखाई देती थी वो जैसे थी, वैसे मैं उसे देख पाता था, अब इसकी मदर मर चुकी है अब और एक डेट आ चुकी होती है, जिस पर मर्डर होने वाला होता है यह साइकाट्रिस का इन सबसे कुछ ना कुछ तो लेना देना है, अब साइकाट्रिस का यह पीछा करते है अजनक से साइकाट्रिस गायब हो जाती है, कैंग फिर से उसी आदमी को देखता है, जिसे हो हर क्रैम सिन पर देखता है इसके पीछे वो भागते है, पर इसको स्पॉट नहीं कर पाता किम साइकाट्रिस को ढून लेती है, और साइकाट्रिस का एक लेक्चर होता है इस lecture में उसके पीछे-पीछे को पोच जाती है थोड़े टाइम में kang भी वहा जाता है lecture होने के बाद ये वहाँ से जा रही होती है तो गाड़ी में ये दोनों इसका पीछा करते है ये उसका पीछा करते करते ट्राफिक में अडग जाते ये साइकेट्रिस एक जगा पर जाती है कैंग पैदली इसका पीछा करने लग जाता है और इसके गाड़ी को स्पोट कर लेता है किम थोड़ी देर में वहाँ पोच जाती है वहाँ देखती है तो साइकेट्रिस मर कर पड़ी हुई होती है इस पर भी वार हो जाता है और ये भी इंजोर्ड हो जाती है थोड़ी दिर में कैंग भी वहां इंजोर्ड होको पड़ा होता है जब वो होश में आता है तो उसे लगता है कि दोनों मर चुकी है पर किम जिन्दा होती है साइकेटरिस्ट अब मर चुकी है तो शीन की फाइल जो साइकेटरिस के पास थे ये वो लेकर आते है जब वो टेप लगाते है तो साइकेटरिस शीन के बारे में कह रही हुती है ये कह दिये कि शीन के मदर ने अबोर्शन करवाया था अबोर्शन करते वक्त कभी कभी तीन महिने का अगर यह अबोर्शन होगा तो बच्चे जी भी सकते है इस SUBSCRIBE शीन था शीन जब बेट में ही था तबी अवड़ने मदर से खेह रहा था अगर तुम मुखे हठ मत करो अगर तुम मुझे हर्ट करोगी तो मैं भी तुम्हें हर्ट करूँगा इसकी मदर ने अबोर्शन करवाया था पर शीन इस अबोर्शन से बच गया था बचपन से ही औरतों के ब्रथी इसी घिन थी इसी वज़े से यह सब मर्डर उसने किये थे यह जब यह देख रहे होते हैं तो इनका बॉस वहात है यह कहता है कि शीन को अब उन्होंने फासी दे दी है कैंक कहता है कि क्या उसने मरने से पहले क्या कुछ बोला था उन कॉफी सर कहता है कि वो कह रहा था कि मैंने अपनी मदर को मार दिया है कैंग और किम दोनों बाहर बेटे होते हैं किम कैंग से खेती है कि कभी-कभी मुझे रखता है कि मेरा हस्बंड अगर मेरी जगा होता तो वो क्या करता ये अपने हस्बंड को बहुत ज़ादा मिस करती है अब नेक सिन में हम देखते हैं इसने हमना नाम जेंच कर दिया था इसी वज़े से इसे स्पॉर्ट नहीं कर पाए इसका और एक घर है अब इसे पकड़ने के लिए ये सब वहाँ पोच जाते है जब वो यहाँ पोचते हैं तो यही वो बेठा हुआ होता है इसने ही ये सब क्राइम किये थे इसके घर में इने मिल जाते है अब जो रियल सीलेर किलर था इसके बारे में इने पता चल चुका है तो एक केस बरन हो जाता है जो उसको पकड़ना चाता था अब वो सब मर चुके है किम अभी भी murder के जो files होते है इसे ही देख रहे होती है वहाँ पर एक अलग चीज वो notice कर दिये के थी कि एक murder जहाँ हुआ था वहाँ पर दीन footprints होने चाहिए थे एक murder के मेरे ordered it to Kang के और वहाँ दो ही थे इसका मतलब है वहाँ serial killer था ही नहीं Kang ने ये murder किया हो सकता है ये जाकर Kang के phone records निकलवा थी है इन phone records में देखती है तो Kang को murder होने से पहले हवेशा phone आया करता था और ये serial killer का ही था किम को अब शक जाता है और पहला hospital का जो staff था जो murder कर रहा था इसके पास उसे मिलने के लिए जाती है अभी ये कोमा से बहार आ चुका है और इसके doctor से बात करती है doctor कहते है कि एक hypnotize statement था ये जो सब कर रहा था इसके control के बहार था अब कि इनको पता चल जाता है कि Shin ने इसे hypnotize किया था Shin ने इस आदमी के mind में सब कुछ information भर दी थी जब भी Shin को लगता था कि अब murder होना चाहिए तो इसके mind में ये कुछ trigger लगा देता था ये जो trigger होते थे कोई भी हो सकता है जब phone की ring बचती थी तो जो इसका victim है इसका subconscious mind trigger हो जाता था अब जिसे वो चाहिए उसे mark कर आता था Kim अब figure out कर थी है कि यही चीज कैंग के साथ भी हुई थी क्योंकि murder होने के पहले कैंग को call आता था और इसके बाद murder होते थे Shin को मिलने के लिए जो भी सब जाते थे वो सब इस तरह से hypnotize हो जाते थे हमने movie में देखा है कैंग जब Shin से मिलने के लिए जाता है तो अपने साथ एक ring लेकर जाता है Shin उस ring से खेल रहा होता है इस ring से ही वो इसे hypnotize कर देता है कैंग को अब एक CD मिली है यह CD जब वो लगाता है तो कैंग फिर से trigger हो जाता है वो जाकर एक औरत का murder कर कर आता है King भी कैंग की location निकालती है वो C के पास ही होता है वहाँ जाकर वो देखती है वहाँ जाकर एक औरत का उसने murder कर दिया है Shin ने मरने से पहले कहा था कि मैंने अपनी mother को भी मार दिया है अब कैंग ने जिस औरत को मारा है यह Shin की mother ही थी जब कीम वहाँ पोच्छती है तो कैंग को पच्टा हो रहा होता है वो अपने आपको गन चलाने वाला होता है पर वो चला नहीं पाता Shin ने कैंग से कहा था कि murder solve करते करते तुमी monster मत बन जाना तो यही अब हुआ है कैंग खुद ही monster बन जुका है किम कैंग की गन लेती है और कैंग को ही मार डालती है किम का हस्बन भी Shin की ही investation कर रहा था Shin ने उसे भी hypnotize किया था इसी वज़े से किम के हस्बन ने अपने आपको मार दिया था अगर कैंग जिन्दा रहता तो शिन ने अभी उसके मायन में और क्या fit किया है यह किसी को पता नहीं है कैंग और भी murder कर सकता था इसलिए किम अब उसे मार दिती है किम को बहुत ही पच्टा होता है और वो रोने लग जाती है इस case में last तक वो कुछ भी कर नहीं पाई यही इस movie की बहुत ही sad ending हो जाती है इस movie के title का यानि कि edge का meaning hypnotism से था तो इस movie का जो suspense है यानि hypnotism इसका initial इन लोगों ने इस movie का नाम दिया है इस movie का नाम भी brilliantly रखा है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी इस movie लेकर आता है तो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब पर दिजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दबाना में मत भूलिये हम फिर से में लेंगे और एक नई movie के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खयाल रखिये